Hello everyone, good morning to all. I am Pooja. आज हम डिस्कस कर रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई के Current Affairs, लेकिन शुरुआत करेंगे आज के इम्पॉर्टेंट डे। आज का दिन वाकई में बहुत खास है। क्यों है खास, आइए हम जानते हैं। सबसे पहली बात, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं पाई अप्रोक्सीमेशन डे। हम सभी को पता है, अगर आप कोई भी एग्जाम देते हैं और सर्कल के क्वेश्चन आते हैं तो आपको पाई का यूज़ ज़रूर करना पड़ता है। पाई की जनरली हम जो वैल्यू एस्टिमेट करते हैं वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन करते हैं। तो ट्वेंटी टू सेवन मतलब ये हो गया आपका ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई। तो बाईस जुलाई को हम पाई अप्रोक्सीमेशन डे सेलिब्रेट करते हैं। कुछ कंट्रीज, इनफैक्ट भारत में भी पाई की एक और वैल्यू एस्टिमेट की जाती है which is three point one four. I hope आप लोग ने भी एग्जाम में इस वैल्यू का यूज़ किया होगा। इसलिए जो पाई अप्रोक्सीमेशन डे है वो साल में दो बार आता है, एक बार third of, uh, fourteen of March को आता है और सेकेंड है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई। ओके है, चलिए अगली बात करेंगे आर्किमिडीज के बारे में। आर्किमिडीज एक ग्रेटेस्ट मैथमेटिशियन थे और उन्होंने एंशिएंट वर्ल्ड में ये पहले पर्सन थे जिन्होंने कैलकुलेशन किया था पाई का, और इन्होंने एस्टिमेटेड वैल्यू जो शो की थी पाई की वो थ्री वन बाई सेवन थी। पाई डे की शुरुआत लैरी शॉ ने की थी 1988 में और 2019 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा डेजिग्नेट किया गया था पाई को as a international day of mathematics. अब ये जो पाई सिंबल है वो कहाँ से आया, तो इस सिंबल को, पाई के सिंबल को डिजाइन किया है 1706 में बाय द मैथमेटिशियन लियो, लियोनहार्ड यूलर। तो यूलर ने जो है वो इसे डिजाइन किया है। अब ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को क्या हुआ था, तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को अल्बर्ट आइंस्टाइन का भी जन्म हुआ था। आज उनका बर्थडे भी है। इसके अलावा एक बहुत ही शानदार हमारे साइंटिस्ट रहे जिनका नाम है स्टीफन हॉकिंस, इनका बारे में आपने सुना होगा। तो स्टीफन हॉकिंस की डेथ एनिवर्सरी भी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को होती है। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को हमने चंद्रयान टू को भी लॉन्च किया था। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2019 में ही हमने अपने चंद्रयान टू को लॉन्च किया था, जो कि हमारा दूसरे नंबर का लूनर मिशन था। इसे लॉन्च किया था इसरो ने। किसने लॉन्च किया था इसे? इसरो ने लॉन्च किया गया था। कहाँ से? श्री हरिकोटा से, सतीश धवन श्री हरिकोटा स्पेस सेंटर से इसे लॉन्च किया गया था using the G S L V mark three. G S L V mark three की मदद से इसे लॉन्च किया गया था ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2019 में। ठीक है, हम इसे लैंड कराना चाहते थे साउथ पोल में। अगर ये प्रॉपरली लैंडिंग हो जाती तो हम पहली कंट्री बन जाते जिन्होंने मून की साउथ पोल में लैंडिंग कराई हो। अच्छा, ये जो लॉन्चिंग व्हीकल था ये अपने साथ तीन चीज़ों को कैरी करके ले गया था। एक था ऑर्बिटल, जो कि अभी भी काम कर रहा है, ऑर्बिट में घूम रहा है। एक था Vikram lander and Pragyan rover.
क्लियर इतनी चीजें। फोर्थ कंट्री हम बन जाते जो कि सॉफ्ट लैंड करा पाता चंद्रमा की सरफेस पे, यूएसए, रशिया एंड चाइना के बाद। लेकिन हमें पता है due to the some, uh, technical issues हम प्रॉपरली सॉफ्ट लैंडिंग नहीं करा पाए, इसलिए हमने फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को, अभी कुछ दिन पहले ही चंद्रयान 3 को भी हमने लॉन्च किया है, जो कि पहुंचेगा ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त में चंद्रमा की सरफेस पे। मून की सरफेस पे हमारा चंद्रयान 3 कब पहुंचेगा? ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को पहुंचेगा, और उसके ही 3 दिन के बाद मतलब ट्वेंटी सिक्स को, ट्वेंटी सिक्स को हम लॉन्च कर देंगे आदित्य एल वन, ऐसा इसरो के चेयरमैन का कहना है। अभी हम आदित्य एल वन पे भी डिस्कशन करने वाले हैं। अच्छा, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को हम नेशनल मैंगो डे भी सेलिब्रेट करते हैं। इस दिन की शुरुआत 1987 में हुई थी। मैग्नीफेरा इंडिका मैंगो का साइंटिफिक नेम होता है। नेशनल मैंगो डे ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को मनाया जाता है। ये जो मैंगो वर्ड है, आपको बता दूं ये, अ, कहाँ से आया है? केरला से आया है। कहाँ से आया है ये? बेसिकली मलयन वर्ड है, मलयन वर्ड है जो कि, अ, आया, जिसको पोर्चुगल ने मंगा कहा और मंगा से फिर ये मैंगो हो गया। ओके है, चलिए अब यहाँ पे हमने चंद्रयान 2 के बारे में डिस्कशन कर लिया, चंद्रयान 3 के बारे में डिस्कशन कर लिया, लेकिन हम बात कर लेते हैं अब नेशनल मून डे के बारे में। रिसेंटली ट्वेंटीथ ऑफ जुलाई को, 20 जुलाई को हमने सेलिब्रेट किया national moon day. National moon day क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि ट्वेंटीथ ऑफ जुलाई को 1969 में, ट्वेंटीथ ऑफ जुलाई को 1969 में पहला क्रू मिशन यूएसए ने भेजा था यूजिंग द अपोलो 11। तो अपोलो 11 फ्लाइट की मदद से यूएसए ने अपना पहला क्रू मिशन चंद्रमा पे भेजा था, जिसमें दो एस्ट्रोनॉट गए थे। नील आर्मस्ट्रॉन्ग के बारे में आपने सुना होगा, ये पहले पर्सन थे जो कि जिन्होंने मून की सरफेस पे अपने पैरों को रखा था। ठीक है, तो Neil Armstrong and the Buzz, Buzz Aldrin, ये लोग पहुँचे थे मून की सरफेस में ट्वेंटीथ ऑफ जुलाई 1969 में, इसलिए नेशनल मून डे हम ट्वेंटीथ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट करते हैं। यूजिंग द अपोलो 11 ये लोग गए थे। ठीक है, अब थीम देख लेते हैं। तो lunar exploration, coordination and sustainability यहाँ पर थीम थी। तो देख सकते हैं आप ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई का दिन कितना इंपॉर्टेंट है, कितना खास है। अब बात करेंगे हम बाकी सारे अपने Current Affairs के बारे में। ओके, इसके अलावा CA Raftaar के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैंने पहले भी दे दी है। अगर आप इस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो parcham classes डॉट इन पे विजिट कर सकते हैं। ये बुक जो है वो हेडलाइन के फॉर्म में है, इसमें मंथली हेडलाइंस को कवर किया गया है, सारे टॉपिक्स को यहाँ पे कवर किया गया है। जनवरी से लेकर जून तक के Current Affairs आपको मिल जाएँगे। ओके, और अगर आज की क्लास का CA का PDF आपको लेना है तो parcham का टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, टेलीग्राम से Current Affairs का PDF ले सकते हैं। और वीडियो पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। एंड पहली बार आ रहे हैं तो दो काम कीजिए, एक तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए जिससे Current Affairs की PDF आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सके, एंड सेकंड सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज का CA।
अच्छा, आज ना वीडियो के एंड में मैंने एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन डाल के रखा हुआ है, तो क्वेश्चन ऑफ द डे में, अ, का आंसर आप कमेंट सेक्शन में देना नहीं भूलेंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ खास बातों के बारे में, उसके बाद हम डायरेक्ट अपने मुद्दे पे आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्थ चैनल कहाँ पर है। तो इसके लिए आपको यूरोप कॉन्टिनेंट जाना पड़ेगा। पहुंच गए यूरोप कॉन्टिनेंट में, वो यूके वाला पोर्शन है जहाँ पे इंग्लैंड, लंदन, स्कॉटलैंड वगैरह है, वो यूके वाला पोर्शन ऊपर की तरफ है। पहुंच गए वहां, ये इस तरीके से दिखाई देगा, ये यूके वाला पोर्शन है। ओके, अब यहाँ पर है स्कॉटलैंड और ये है आयरलैंड। आयरलैंड का ये हो गया नदर्न आयरलैंड, ठीक है। तो नदर्न आयरलैंड और स्कॉटलैंड के बीच में जो पानी वाला रास्ता दिख रहा है ना, यही है आपका नॉर्थ चैनल, ठीक है। नॉर्थ चैनल आप देख सकते हैं अटलांटिक ओशियन को यहाँ पर आयरिश सी के साथ कनेक्ट कर रहा है। तो नॉर्थ चैनल आप लोग ने देखा, ये पानी का भरा हुआ जो रास्ता है स्कॉटलैंड और नदर्न आयरलैंड के बीच में, यही आपका नॉर्थ चैनल है। यूरोप कॉन्टिनेंट में आपको दिखेगा, जो कि अटलांटिक ओशियन को आयरिश सी के साथ कनेक्ट कर रहा है। अच्छा, थोड़ा और नीचे आइए मैप में, देख लिया मैप पे, थोड़ा और नीचे आए, ये यूके वाला पोर्शन हुआ और यहाँ पर जो है वो बाकी का यूरोप कॉन्टिनेंट आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर एक कंट्री दिख रही है विच इज अ फ्रांस। तो यूके को फ्रांस से सेपरेट करने वाला एक और चैनल आपको मिलेगा which is English channel. UK को फ्रांस से सेपरेट करने वाला आपको एक और चैनल मिलेगा which is a English channel. देख लिया मैप में, आगे बात करें इंग्लिश चैनल, ये देखो अच्छे से देख लो, गौर से देख लो, यूके और फ्रांस की बाउंड्री को ये सेपरेट कर रहा है which is a English channel. English channel भी आप देख सकते हैं अटलांटिक ओशियन को नॉर्थ सी से कनेक्ट कर रहा है, अटलांटिक ओशियन को नॉर्थ सी से कनेक्ट कर रहा है इंग्लिश चैनल। बात समझ में आई? तो नॉर्थ चैनल भी आपको देख लिया आपने और इंग्लिश चैनल भी आपने देख लिया। ये कोई news चैनल नहीं है, ये पानी के चैनल है। ओके है, आगे देखो अगला मैप, ये एक और मैप देखिए, ऑस्ट्रेलिया पहुंचे आप, ऑस्ट्रेलिया से थोड़ा सा नीचे जाइए पैसिफिक ओशियन में, आपको न्यूजीलैंड देखने को मिलेगा। मिल गया न्यूजीलैंड, ये न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड जो है वो एक आइलैंड नेशन है, इसके दो हिस्से दिखाई दे रहे हैं, बीच में जो पानी भरा हुआ है ना, ये जो बीच में पानी भरा हुआ है, इसको हम बोलते हैं कुक स्ट्रेट। क्या बोलते हैं इसको हम? Cook Strait. आइए मैप में अच्छे से देख लेते हैं। ये देखो, ये न्यूजीलैंड है, इसमें साउथ और नॉर्थ आइलैंड आपको दिखाई दे रहा है, बीच में जो पानी भरा हुआ है इसको हम कुक स्ट्रेट के नाम से जानते हैं। कुक स्ट्रेट देख लिया, तो नॉर्थ चैनल देखा हमने, साउथ सॉरी इंग्लिश चैनल देखा हमने और कुक स्ट्रेट को देखा, देख लिया। आइए रुकिए दो मिनट और, ये वर्ल्ड का मैप और देख लो। ये वर्ल्ड का मैप है, अभी तक हम यहाँ पर घूम रहे थे, फिर हम यहाँ पर पहुंच गए, पहुंच गए यहाँ पे। अच्छा, ये जो कुक स्ट्रेट है, एक और चीज देखिए, तस्मान सी ऊपर दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है ना तस्मान सी, तस्मान सी, एक सेकेंड इसको हम वापस देखते हैं। तस्मान सी को साउथ पैसिफिक ओशियन से कनेक्ट करता है कुक स्ट्रेट, तस्मान सी और साउथ पैसिफिक ओशियन, ठीक है। अब वर्ल्ड मैप आपने देखा, हमने यहाँ पे विजिट कर लिया है, यहाँ पे भी विजिट कर लिया है। अब पहुंचते हैं America, USA, United State of America. United State of America का एक आइलैंड है which is Hawaii, Hawaii island, जो कि पैसिफिक ओशियन में है।
हवाई आइलैंड कहाँ है? पैसिफिक ओशियन में है, देख लिया, चलो अच्छी बात है। और अच्छे से देखो, पैसिफिक ओशियन में आपको ये हवाई आइलैंड देखने को मिलेगा जो कई सारे आइलैंड्स, ग्रुप ऑफ आइलैंड से बना हुआ है बेसिकली। अब यहाँ पे जो हवाई के दो इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं उसके बीच में एक और चैनल देखने को मिल रहा है which is a Kauai channel. ये केवी चैनल पैसिफिक ओशियन को ही आपस में कनेक्ट कर रहा है बेसिकली। देख लिया, क्यों बता रही हूँ मैं इतनी सारी ज्ञान भरी बातें, उसका रीजन अब मैं बताती हूँ। ये मैं बात कर रही हूँ अंशुमन झिंगरन के बारे में। अंशुमन झिंगरन बेसिकली महाराष्ट्र से हैं और ये यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने क्रॉस किया है नॉर्थ चैनल को। तो अब आपको नॉर्थ चैनल जैसे मैं बोलूँगी आपको लोकेशन क्लियर हो जाएगी कि यूरोप में हमको जाना है, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में जो पानी का रास्ता है वो नॉर्थ चैनल बन जाएगा। तो ये केवल 18 साल के हैं। कितने हैं? 18 साल के हैं केवल। और अंशुमन ने, जो कि नवी मुंबई से बिलोंग करते हैं और इस रिकॉर्ड को बनाया है, ये यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने नॉर्थ चैनल को क्रॉस किया। इन्होंने नॉर्थ, अच्छा इंग्लिश चैनल को क्रॉस, क्रॉस करने वाले पहले पर्सन कौन थे? पहले स्विमर थे मिहिर सेन। पहले पर्सन कौन थे? मिहिर सेन थे। और मिहिर सेन जो है वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिकॉर्ड भी अपने पास रखते हैं। ये केवल और केवल एकमात्र ऐसे पर्सन है जिन्होंने 5 कॉन्टिनेंट के अलग-अलग ओशियंस को, अ, एक सिंगल ईयर में you know क्रॉस किया था। ठीक है, इतनी चीज़। फर्स्ट इंडियन जिन्होंने नॉर्थ चैनल को क्रॉस किया था, हमने देख लिया इंग्लिश चैनल को क्रॉस करने वाले पहले व्यक्ति मिहिर सेन थे और ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में ऐसा ही ऐसा छपा हुआ मिलेगा। अब बात कर रहे हैं कि नॉर्थ चैनल को क्रॉस करने वाले पहले व्यक्ति जो थे वो एल्विश अली हजारिका थे। एल्विश अली हजारिका थे। अब जैसे कि हम सेवन समिट के बारे में बात करते हैं, सेवन कॉन्टिनेंट की जो हाईएस्ट पीक पे जाता है हम बोलते हैं वो कि वो सेवन समिट करके आया है, राइट। वैसे ही यहाँ पे ओशियन सेवन चैलेंज होता है जिसकी शुरुआत 2008 में हुई थी। ओशियन सेवन चैलेंजेस में आपको इन, अ, इन सेवन स्ट्रेट को या चैनल को क्रॉस करना होता है स्विम करते हुए, जिसमें हमने north channel, Cook Strait, Cambay channel, English channel इनके बारे में बता दिया। बचे हुई जो तीन पिक्चर आपको दिखाई दे रही है ना, कैटलिना चैनल, शुगारू स्ट्रेट और स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, इनको आप खुद मैप में बनाएँगे, ठीक है, इनको आपको खुद ही मैप में बनाना है। तो ये आपके कम से कम स्टैटिक का ये पोर्शन फिनिश हो जाएगा कि ये चैनल और ये स्ट्रेट कहाँ कहाँ पर है। डन है। चलिए अब बात कर रहे हैं वर्ल्ड के मोस्ट फेमस कंप्यूटर हैकर के बारे में। आइए हम बात करते हैं यहाँ पर केविन के बारे में। केविन मिटनीक ये फेमस कंप्यूटर हैकर थे जिनका नाम था केविन मिटनीक। इनका निधन हो गया है। He passed away recently at the age of 59। इनकी देखो आप देख सकते हैं इनकी टी शर्ट में भी लिखा हुआ है I am not a hacker, I am a security professional. Basically most wanted cyber criminal थे।
एफबीआई की लिस्ट में। एफबीआई की लिस्ट में ये मोस्ट वांटेड साइबर क्रिमिनल थे और उसके बाद इन्हें पाँच साल की जेल भी हुई। क-, अ, कुछ कंप्यूटर में इन्होंने फ्रॉड वगैरह कर दिया था, लेकिन जब जेल से आए, जेल से जब वापस आए 2000 में, उसके बाद उन्होंने अपनी लाइफ को एकदम चेंज किया और एक वाइट हैट हैकर बन गए ये, और कई सारी साइबर सिक्योरिटी कंसल्टेंट फर्म में काम किया और एक ऑथर भी थे। 2011 में इन्हें चीफ हैकिंग ऑफिसर भी बनाया गया था। ठीक है, इसलिए इन्होंने अपनी जैकेट में, अपनी टी शर्ट में लिखवाया है I am not a hacker, I am a security professional. लेकिन एक समय पे एफबीआई के मोस्ट वांटेड साइबर क्रिमिनल थे ये। ठीक है, इनका निधन हो गया तो डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा केविन मिटनिक जिनका रिसेंटली निधन हो गया है, ही पास्ड अवे रिसेंटली, वो किस फील्ड से थे? तो आंसर हो जाएगा कंप्यूटर हैकर थे ये। ओके, चलिए अब बात करते हैं एक और बुक के बारे में, जिस बुक का नाम है tree and serpent. The book title tree and serpent early Buddhist art in India, author by the John Guy. तो जॉन गाय की पुस्तक है जिसका नाम है tree and serpent early Buddhist art in the India, और इस बुक को बहुत ही जल्दी रिलीज किया जाएगा और पब्लिश किया जाएगा with the help of Metropolitan Museum of Art New York के द्वारा। इसमें बेसिकली बुद्धिस्ट आर्ट को, जो साउथ इंडिया में फैली हुई बुद्धिस्ट आर्ट थी और बहुत ही ज़्यादा जो रेयर पिक्चर्स हैं वो सारी पिक्चर्स आपको इस, अ, बुक में, इस वर्क में मिल जाएंगी। नेक्स्ट है Lucknow university unveils heritage point. Lucknow university ने अपनी यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर एक पॉइंट बनाया है, एक प्लेस बनाया है जिसका नाम रखा है हेरिटेज पॉइंट। इस हेरिटेज पॉइंट में बेसिकली, अ, जो आज से 100 साल पुराने नाइनटीन सेंचुरी और एटीन सेंचुरी के जो ब्रिक्स यूज़ किया करते थे, इसके अलावा जो लकड़ी है यहाँ पे देख सकते हैं वुडन लॉग, वो सारी चीज़ें यहाँ पे रखी गई हैं जिससे स्टूडेंट और दूसरे लोग भी यहाँ पे विजिट कर सकें और हमारे भारत के इतिहास को और यूनिवर्सिटी कैंपस का जो हिस्ट्री है उसको समझ सकें। So Lucknow University has unveiled a heritage point at the Zoological Department featuring bricks from the 19th century and 100-year-old wooden log. जो वुडन लॉग है वो मैंगो ट्री का है, कैंपस में रखा गया है, जिसमें रिंग भी फॉर्म हो चुकी हैं और वो रिंग्स को वहाँ पर देखा जा सकता है। ठीक है, स्टोन प्लैक, प्लाक यहाँ पे तैयार किया है, एक स्टोन की पट्टिका भी है जिसमें डॉक्यूमेंट किया गया है यूनिवर्सिटी के हिस्टोरिकल प्रोग्रेशन को, और यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने इस हेरिटेज पॉइंट को, अ, लॉन्च किया है, which aim to display the rich heritage of the institute to the students. Next है Gujarat to get country first satellite network portal site. Bharat की पहली और गुजरात की भी ऑब्वियसली पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट को तैयार किया जा रहा है गुजरात में। इसके लिए जो एमओयू साइन हुआ है गुजरात गवर्नमेंट का, वो वन वेव कंपनी के साथ हुआ है। वन वेव कंपनी के साथ ये एमओयू साइन हुआ है।
To set up satellite network portal site, Gujarat sign an MOU with a London based company One Wave company and the Department of Science and Technology. Basically One Wave company जो है वो दो सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट को बिल्ड करेगी मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में। पहले फेज में 100 करोड़ रुपीस यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा। इसका मकसद क्या है? तो सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट बनने के बाद बहुत ही अफोर्डेबल रेट में and secure and high speed network या कनेक्टिविटी मिलेगी। हमारा जो प्रोजेक्ट है डिजिटल इंडिया, हम उसको और इन्हांस कर सकेंगे। इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड कर दिया जाएगा विलेजेस में, डिस्ट्रिक्ट पंचायत में एंड लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ में, जिससे हम एक पेपरलेस गवर्नमेंट को भी रन कर सकते हैं। आज आप किसी तालुका, कोई तहसील या कोई गांव में चले जाओ, आपको कोई काम कराना है तो क्या वो कंप्यूटर पे काम करते हैं? नहीं, वो आज भी पेपर पे ही काम करेंगे, पेपर पे ही साइन करके देंगे। कितनी सारी फोटोकॉपीज आपको लगानी पड़ती है क्योंकि प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी ही नहीं मिल पाती कई बार ग्रा-, ग्रामीण क्षेत्रों में, तालुकाज में या फिर डिस्ट्रिक्ट, अ, लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस में। तो इस, अ, पोर्टल, अ, सॉरी, इस सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट के बनने के कारण एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा और डिजिटल इंडिया का जो मिशन है वो भी हम अचीव कर पाएंगे। इसलिए दो साइट्स को बनाया जाएगा, अ, Mehsana district of Gujarat. Next है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। उन्होंने एक नई रूरल हाउसिंग स्कीम को लॉन्च किया है जिसका नाम है ग्रामीण आवास न्याय योजना। सीएम बघेल ने नई ग्रामीण आवास योजना, ग्रामीण आवास न्याय योजना को लॉन्च किया है। इसका मकसद क्या है? For providing homes to rural homeless individual across the state. तो आप बोलेंगे कि प्रधानमंत्री आवास योजना भी तो चलती है, बिल्कुल चलती है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना में कई सारे लोगों को, कई सारी जो गांव में रहने वाली फैमिलीज हैं उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, जिसके कारण वो अपने आवास को या अपने घर को नहीं बना पा रहे। तो ऐसे वो लोग जो कि लाभ नहीं ले पा रहे हैं, प्रॉफिट नहीं ले पा रहे हैं प्रधानमंत्री आवास योजना का, उन लोगों को इस स्कीम के अंतर्गत फंड दिया जाएगा अपने घर को बनाने के लिए। समझ आ रहा है? The Gramin Awas Nyay Yojana aim to help families which are facing challenges in getting housing approval due to the eligibility criteria for the Pradhan Mantri Awas Yojana. ठीक है, इसलिए छत्तीसगढ़ स्टेट गवर्नमेंट ने अपने बजट में 100 करोड़ रुपीस इस पर्टिकुलर स्कीम के लिए भी अलॉटेड किए थे। मतलब ये पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्पॉन्सर स्कीम है। The Panchayat and rural department development department ने गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा एक सर्वे कराया गया था और उस सर्वे से पता चला कि लगभग 8 लाख ऐसे लोग हैं जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के क्राइटेरिया में नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनको ज़रूरत है और फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। तो ये 8 लाख जो बेनिफिशरीज हैं उनको इस योजना का लाभ मिलेगा। ग्रामीण आवास न्याय योजना छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने लॉन्च की है। अब एलिजिबिलिटी रूल्स जो है वो बेस्ड है सोशल इकोनॉमिक सर्वे 2011 के अकॉर्डिंग। अब ये क्या पिक्चर है? तो सोशल इकोनॉमिक कास्ट सेंसस 2011 में हुई थी। ये पहली सेंसस थी हाउस होल्ड की जो कि both rural and urban areas में कराई गई थी। ये पहली पेपरलेस सेंसस भी थी इंडिया की, social economy, socio economic caste census. इसका डेटा 2015 में पब्लिश किया था, 2011 में सेंसस हुई थी और ये सेंसस करवाई थी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने। ठीक है, चलिए हम दूसरी कंट्री से चीता ला रहे हैं, लेकिन अपने मगरमच्छ और क्रोकोडाइल को हम भेजने वाले हैं USA. Okay, so USA largest reptile sanctuary wants to import gharial from India. तो अमेरिका का एक बहुत बड़ा रेप्टाइल सेंचुरी है, एक अभ्यारण्य है जो कि भारत के घड़ियाल को इंपोर्ट करना चाहता है, आयात करना चाहता है। Okay, USA largest reptile bank based in Arizona has applied the federal government, federal government को उन्होंने अप्लाई किया है कि वो भारत के गवर्नमेंट से बात करें टू इंपोर्ट 6 gharial and other another equal number of mugger crocodile from the Tamil Nadu. मतलब 6 घड़ियाल भी चाहिए इनको और 6 मगर, अ, क्रोकोडाइल भी चाहिए तमिलनाडु की सेंचुरी से, which is, uh, which it argued would help preserve these endangered species. Uh, basically इस इन इंडेंजर्ड स्पीसीज को वो अपने सेंचुरी में प्रिजर्व करना चाहते हैं। ठीक है, इतनी चीज़ें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फिनिक्स हार्पेटोलॉजिकल सोसाइटी है उन्होंने ये रिक्वेस्ट भेजी है और परमिशन मांगी है to import 3 male and 3 female, uh, captive bred gharial. घ-, ती-, 6 मतलब घड़ियाल इनको चाहिए हैं, 3 मेल होने चाहिए, 3 फीमेल होना चाहिए। और घड़ियाल जो है इनका साइंटिफिक नेम क्या होता है, गैबियलस, गैबिलस गैंगेटिकस, गैबिलस गैंगेटिकस इसका साइंटिफिक नेम है। इसके अलावा 6 मगर क्रोकोडाइल भी चाहिए जिनमें 3 मेल और 3 फीमेल होंगे। कहाँ से चाहिए है, तो Madras crocodile bank trust Tamil Nadu से इनको ये चाहिए। नेक्स्ट है C twenty two nine five transport aircraft. तो पहला क्वेश्चन है सी टू नाइन फाइव क्या है, फाइटर जेट है, एयर जेट है, मिसाइल है, क्या है? तो ये आपका एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। सी टू नाइन फाइव आपका क्या है, एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है और जिसके कंस्ट्रक्शन के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए गुजरात के बड़ोदरा में मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री लगाई जाएगी और 2026 तक ये ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट अवेलेबल करा दिया जाएगा मिलिट्री को, ऐसा कहना है एयरबस का, क्योंकि एयरबस ही तो इस फैक्ट्री को सेटअप करने वाला है। तो senior Airbus officials recently said that a fully operation factory will be placed in a Vadodara in Gujarat by November 2024। तो 2024 तक जो फैक्ट्री है वो ऑपरेशन में आ जाएगी, from where the first Indian made C two nine five military transport aircraft will start rolling out 2026 onwards. तो जहाँ पे भारत का पहली made in India C two nine five military transport aircraft को मैन्युफैक्चर करके 2026 तक रोल आउट कर दिया जाएगा। ठीक है, ये जो आपका ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, एक नई जनरेशन का एयरक्राफ्ट है, एयरलिफ्टर है और light and medium range segment में ये आता है और ये रिप्लेस करेगा अभी हम जो यूज़ कर रहे हैं एब्रो एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स में, उसको रिप्लेस करने का काम ये करेगा। It was design and build by the Airbus. इसको डिजाइनिंग करने का काम और इसका बिल्ड करने का काम एयरबस कर रहा है। एयरबस एक यूरोपियन मल्टीनेशनल एरोस्पेस कंपनी है। ठीक है, इतनी चीज़ें। इसके अलावा ये जो फ्लाई, ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, इसकी अगर हम फ्लाइट कैपेसिटी देखें तो ये 11 आवर्स, 11 घंटे लगातार उड़ान भर सकता है। डन। चलो अब आते हैं आदित्य एल वन पे। अब आराम से थोड़ा सा कहानी को समझते हैं। रिसेंटली हमने चंद्रयान थ्री को सक्सेसफुली लॉन्च किया फोर्टीन ऑफ जुलाई को और ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को चंद्रयान पहुंच जाएगा चंद्रमा पे। उसके तीन दिन बाद यहाँ पे प्लान किया जा रहा है, मतलब ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त को प्लान किया जा रहा है बाय इसरो कि हम आदित्य एल वन को लॉन्च करेंगे। आदित्य एल वन भारत का पहला सोलर मिशन होगा जो सन की स्टडी के लिए भेजा जाएगा। ठीक है, बेसिकली इस मिशन की शुरुआत 2008 में की गई थी, लेकिन फाइनेंशियल इश्यूज होने के कारण, कुछ बजट में प्रॉब्लम होने के कारण इसको बार-बार पोस्टपोन किया गया। फाइनली ये तैयार हो चुका है और इसमें जो टोटल कॉस्ट आई है इसको प्रिपेयर करने में, तैयार करने में, वो 378.53 करोड़ रुपीस की लागत आई है। इसे 26 अगस्त 2023 को लॉन्च किया जाएगा, ऐसा इसरो के चेयरमैन का कहना है। ठीक है, इतनी चीज़ें। Aditya L one will be launch using the polar satellite launching vehicle. P S L V की मदद से आदित्य एल वन को लॉन्च किया जाएगा और इसमें, इस, अ, आदित्य एल वन में सेवन पेलोड मतलब इंस्ट्रूमेंट्स होंगे और उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है वो कौन सा है, वो है V E L C. V E L C मतलब विजिबल एमिशन लाइन कोरोनाग्राफ, जिसको डिजाइन एंड फैब्रिकेट किया है Indian Institute of Astrophysics Bengaluru ने। बेसिकली हम आदित्य एल वन को क्यों भेज रहे हैं, क्योंकि हम सन के कोरोना की स्टडी करना चाहते हैं, photosphere, chromosphere, solar flare, solar emissions, है ना, जो आपका कोरोनल मास इजेक्शंस होता है, उन सब की स्टडी हम बेसिकली करना चाहते हैं, इसलिए हम आदित्य एल वन मिशन को लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है ना। The mission will be launch by the ISRO to the L one orbit. कहाँ पे लॉन्च किया जाएगा? इसरो के द्वारा इसे एल वन ऑर्बिट में लॉन्च किया जाएगा। एल वन ऑर्बिट लगभग 1.5 मिलियंस किलोमीटर दूर है फ्रॉम द अर्थ। ठीक है, the orbit allow Aditya L one to look at the sun continuously. तो इससे हमें फ़ायदा क्या होगा, तो हम स्टडी कर सकते हैं क्योंकि सन जो है वो नियरेस्ट स्टार है हमारी अर्थ से, तो हमें दूसरे स्टार्स की भी स्टडी करने में, अपनी जो अलग गैलेक्सीज हैं उनकी स्टडी करने में मदद मिलेगी। जो सोलर फ्लेयर जनरेट होते हैं जिससे, अ, बहुत ज़्यादा, अ, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है जो हमारे, अ, आयनोस्फीयर को इफेक्ट करती है, हमारे कम्युनिकेशन को इफेक्ट करती है, उसकी स्टडी करने में हमें पता लगेगी सोलर फ्लेयर आने की क्या, अ, क्या रीज़न है, किस फ्रिक्वेंसी से सोलर फ्लेयर्स जनरेट होते हैं, उनकी स्टडी करने में मदद करेगी। इस तरीके से एल वन हमारी मदद करने वाला है। अब ये आदित्य एल वन तो समझ में आता है, लेकिन ये एल वन ऑर्बिट क्या है, तो एल वन ऑर्बिट पे हम चर्चा करेंगे। ये है सन, और ये है हमारी प्यारी अर्थ। सन और अर्थ के बीच में आपको एक पॉइंट मिलेगा which is a L one point. इसी एल वन पॉइंट पे आदित्य एल वन को लॉन्च किया जाएगा। एल वन पॉइंट बेसिकली एक ऐसा पॉइंट है जहां पे, क्योंकि अब देखो कोई भी ऑब्जेक्ट है वो दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और यही तो ग्रेविटेशनल फोर्स है, यही तो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो कि न्यूटन ने हमको दिया था, याद है ना, F is equal to G M M upon R square, done. तो ये जो, अ, कोई भी ऑब्जेक्ट है तो सन भी उस पर ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगा और अर्थ भी उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगी। लेकिन हमको अगर ऐसा कोई पॉइंट मिले जहां पर दोनों ऑब्जेक्ट के द्वारा लगाया गया ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो न्यूट्रल हो जाए, न्यूट्रल हो जाएगा तो उसके कारण आपकी फ्यूल की बचत होगी और वो कॉन्स्टेंटली एक ही पॉइंट पे स्टे रहेगा। तो इसलिए हमने वो पॉइंट लिया है L one point. Okay, where satellite will face equal gravitational forces from both sun and the earth. और इस पॉइंट की डिस्कवरी बेसिकली एक इटालियन फ्रेंच मैथमेटिशियन के नाम पे इस, अ, पॉइंट का नाम रखा गया है, जिनका नाम था जोसेफी लुइस लॉग्रेंज पॉइंट। तो एल वन पॉइंट को हम लॉग्रेंज पॉइंट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। लॉग्रेंज पॉइंट को ही एल वन पॉइंट कहते हैं। क्या कोई एक ही पॉइंट है? नहीं, यहाँ पे आपको L one, L two, L three, L four और एल फाइव अलग अलग पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। एल थ्री पॉइंट पे तो लॉन्च करने से कोई मकसद नहीं है, कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि ये सन के पीछे है, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, एल वन पॉइंट ही एक ऐसा पॉइंट है जहां पे दोनों बॉडीज के द्वारा लगाया गया ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो न्यूट्रल हो जाता है, जिससे हम अपने, अ, फ्यूल का कंजप्शन भी रिड्यूस कर सकते हैं। और इसके अलावा ये एल वन पॉइंट की खास बात ये है कि अगर सोलर इक्लिप्स भी होता है उस समय भी, उस समय भी, अ, जो आदित्य एल वन है वो एनालिसिस कर पाएगा, ऑब्जर्व कर पाएगा, फोटो ले पाएगा और सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट भी कर पाएगा, कंटिन्यूसली मॉनिटर कर पाएगा इक्लिप्स की कंडीशन में भी, सूर्य ग्रहण की कंडीशन में भी। तो एल वन को, एल वन का मतलब आपको समझ में आ गया, लैग्रेंज पॉइंट वन होता है जो कि फाइव पॉइंट है ऑर्बिटल प्लेन में सन और अर्थ के, उनमें से वन ऑफ द पॉइंट है, एक पॉइंट है एल वन, जहां पर हम आदित्य एल वन को लॉन्च कर रहे हैं, इसलिए उसका नाम आदित्य एल वन रखा है, नहीं तो एल टू एल थ्री भी हो सकता था, राइट। चलिए अब कुछ शॉर्ट news के बारे में बात कर लेते हैं। सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाई ने लॉन्च किया है वर्ल्ड का पहला generative A I tool for insurance. Next है इंडियन अमेरिकन एक फिजिशियन है, अब पॉलिटिशियन बन गए हैं, जिनका नाम है एमी बेरा। एमी बेरा को champion of the health care innovation award दिया गया है क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया है यूएसए में हेल्थ सेक्टर की फैसिलिटी को प्रोवाइड करने में। नेक्स्ट है डीपीआईआईटी, मतलब department for promotion of industry and internal trade and the government of Gujarat ने एक एमओयू साइन किया है और दोनों मिलकर लॉन्च कर रहे हैं one district one product wall, one district one product wall, जो कि प्रमोट करेगा इंडिजीनियस क्राफ्ट एंड आर्टिस्ट को ऑफ द स्टेट।
अब बात करेंगे क्वाड पार्टनर के बारे में, तो जापान जो है वो सेकेंड क्वाड पार्टनर बन गया है जिसने भारत के साथ सेमीकंडक्टर पैक्ट पे साइन किया है। इसके पहले यूएसए ने सेमीकंडक्टर पैक्ट पे साइन किया था, अब जापान ने भी भारत के साथ सेमीकंडक्टर पैक्ट पे साइन किया है। ओके, डन है। आइए बात करेंगे हम एमसीक्यू पे। कल मैंने एक फेस्टिवल के बारे में बताया था जिसका नाम है चाचिन ग्रेजिंग फेस्टिवल। कहाँ पर सेलिब्रेट होता है ये? अरुणाचल प्रदेश में, बिल्कुल सही है, option D. What initiative has the Indian Railway taken to provide for passengers of general coaches? तो यहाँ पर मैंने कल बताया था जनरल कोचेज में एक मील मेन्यू लॉन्च किया है इंडियन रेलवे ने, राइट? तो affordable meal service, option B is the right answer. Global food regulator summit कहाँ पर होगा? आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में, पहली बार हो रहा है रोम के बाहर। Okay, which of the following has launch world first generative AI tool for insurance? Answer हो जाएगा simplify, option A is the right answer. This is the next question. New president of cement manufacture association कौन बन गए हैं? आंसर हो जाएगा Neeraj Akhoury, option B is the right answer. Next है, इंडियन आर्मी ने किस कंपनी के साथ 800 करोड़ रुपए की डील की है? 800 करोड़ रुपए की डील की है, तो आंसर हो जाएगा अशोक लेलैंड के साथ, option C. National moon day हमने ट्वेंटी ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया, इसकी थीम क्या थी? आंसर हो जाएगा lunar exploration coordination and sustainability, option B is the right answer. Reason आपको क्लियर है, 1969 अपोलो 11, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, इतनी बातें याद रखनी। This is the question of the day. चार बातें लिखी हैं, कौन सी सही है आपको बतानी है। पहला लिखा है कि सबसे पावरफुल जो पासपोर्ट है वो जापान का है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स पे भारत की रैंकिंग 80 है, सिंगापुर की रैंकिंग थर्ड नंबर पे है और बॉटम पे है अफगानिस्तान। कौन से स्टेटमेंट सही है? केवल एक, केवल दो, केवल तीन या फिर दो और चार? सही आंसर बताना कमेंट सेक्शन में। बड़ा ही धांसू सा क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर आप हमें कमेंट में दीजिएगा। बाकी सारी बातें हम कल के सेशन में कर लेते हैं। Okay, take care and bye bye.